हेलो फ्रेंड्स, आज आपके सामने फिर से मैं translation लेकर के आ गया हूँ और translation ट्रिक के साथ आपके सामने translation करूँगा और बहुत ही इजी translation लेकर आया हूँ। और इसी तरीके की इजी translation Class 10th में पूछे जाते हैं, तो जो 12th में है वो भी थोड़ा देख लें क्योंकि उनको भी हेल्प मिल जाएगी। बाकी 10th वाले तो ज़रूर देखिएगा, वो कहीं मत जाइएगा। अगर आप translation नहीं कर पाते हैं, समझ नहीं पाते हैं, अगर कुछ मार्क लाना चाहते हैं इसमें, तो इसको देख लीजिएगा ताकि आपको बहुत ही हेल्प हो सके। यहाँ पर देखिए मैंने इसको दिखाया है और इसको मैं भी आपके सामने करूँगा। यहाँ पर है कि कल मैं बाजार जा रहा था। देखिए बहुत लोगों को भी टेंस नहीं आता है, बहुत सारी ग्रामर्स नहीं आते हैं, तो आपको कुछ भी नहीं करना। यहाँ पर बातें मेरी समझते चलना, ठीक है। <clears throat> जब कभी भी कोई चीज़ कंटिन्यू हो रहा हो, ऐसा लगे कि उसमें वो कंटिन्यूटी अपनाई जा रही, मतलब वो चल रहा है, जिसे मैं गा रहा हूँ, खा रहा हूँ, रो रहा हूँ, हंस रहा हूँ, हंस रहा था, जा रहा था, वो लगातार ऐसा लगे वो काम हो रहा हो, मतलब ना तो बंद हुआ हो ना तो स्टार्ट हुआ हो, वो ऐसे चल रहा हो। जैसे यहाँ पर बोले मैं कल बाजार जा रहा था, मतलब मैं जा रहा था तभी मैं पहुँच गया, ये नहीं बात हो रही है, न तो मैं चल रहा तभी, मैं जा रहा था तभी, मतलब रहा रही रहे, कुछ ऐसी कंडीशन आता है तब वो उसमें जो, जो रहा और रही जिसके साथ आता है ना उसमें I N G लगता है, वो कंटिन्यूअस में आपका होता है, होता है ना। तो आपको अगर वो नहीं पता है तो क्या दिक्कत है। जैसे मैं बोलूँ खा रहा हूँ, तो आप खाना को आपको पता हो ईट होता है तो ईट होता है तो ईटिंग कर दीजिए। आप रन होता है, रन माने दौड़ना होता है तो रनिंग कर दीजिए। और आपका इसी तरीके से ड्रिंक है तो ड्रिंकिंग कर दीजिए। इसी तरीके से आपका प्ले है तो प्लेइंग कर दीजिए। मतलब जो भी जिसके साथ आप रहा रही बोल रहे हैं उसमें I N G कर देना है। ये आप भी बैठा लीजिए, बिना टेंस के ही समझ लीजिए ना। तो यहाँ पर इसको हम translation हमें यही करना है, ठीक है। जैसे मैं कल आ, कल मैं बाजार जा रहा था, यही बोला जा रहा है, ठीक है। कल मैं बाजार जा रहा था, तो सबसे पहले बात हो रही है, देखिए इसको हमें समझना कैसे है। मैं, पहले हमें मैं को लिखना है। मैं बाजार जा रहा था, मैं जो था मैं, तो मैं की English अगर लिखता हूँ मैं तो क्या लिखेंगे, वो ये आएगा, मैं की English होगी आई, क्या होगी आई, दिमाग डालिएगा आई, ठीक है, आई हो गया। अब आई के बाद आई क्या कर रहा है, पहले देखिए आई जो है वो जा रहा है, आई क्या कर रहा है, वो जा रहा था। तो क्या था, पहले बैक टू बैक चलना है, पीछे से चलना है दिमाग। पहले हम अब कर्ता को ढूंढेंगे, कर्ता कैसे ढूंढेंगे, जिसके बारे में बात बोल रही, जो काम कर रहा है जिसके बारे में बात बोल रही वही करता होगा, बस यही दिमाग में। इसमें मैं के बारे में पूरी बात बोल रही, तो मैं को पहले ढूंढे, अब पीछे से बैक टू बैक आइए। पीछे से बैक टू बैक आने का मतलब मेरा है कि यहाँ पर पहले था है, और था की English क्या होती है, मैंने इसके पहले बहुत सारे ग्रामर रूल बताए हैं या वैसे भी बताया हूँ। तो वाज माने होता है, किसके मतलब होता है, वाज माने था, तो हम यहाँ पर वाज लगा दिए तो I was हो गया। अब उसके बाद जा रहा, जा रहा, जा का मैंने बोला, जाना का मतलब गो, गो का मतलब I N G लग गया तो गोइंग हो गया।
तो गो I N G going हो गया। उसके बाद अगर हम देखते हैं कहाँ पर है, बाजार है, तो बाजार कोई अपने उद्देश्य के लिए ही जा रहा है तो उसको हम देख रहे हैं कि वो बाजार जा रहा है तो किसी चीज़ को खरीदने तो टू लगा दिए, किसी और जा रहा हो तो टू लग रहा है। कहाँ पर जा रहा है, मार्केट जा रहा है, मतलब बाजार जा रहा है, मार्केट हो गया, ठीक है। तो गोइंग टू मार्केट, अब मार्केट कब जा रहा था ये बात हो रही है, तो मार्केट जो है वो कल जा रहा था, तो यहाँ पर हम यस्टरडे लिखेंगे। क्या लिखेंगे, यस्टरडे लिखेंगे, ठीक है। ये हो गया यस्टरडे। अब यहाँ पर फुल स्टॉप रख देंगे क्योंकि यहाँ पर हमारा पूर्ण विराम आ गया है, ये खत्म। बस यही इतनी सी बात थी। थोड़ा बहुत ही English की मीनिंग अगर आपको आएगी तो बहुत ही आसान रहेगा। फिर यहाँ पर क्या बात बोला जाए, देखिए अभी आपको लगेगा ऐसा कि क्या चीज़ है, बोला जाए रास्ते में, तो ये तो करता है नहीं, ये कोई कंडीशन बोली जा रही है, उसका प्लेस बोला जा रहा है, इसका पोजीशन दिया जा रहा है, लेकिन रास्ते में क्या, एक बूढ़ा व्यक्ति, एक बूढ़ा व्यक्ति बोला जा रहा है, रास्ते में जो है ना एक बूढ़ा व्यक्ति है, ठीक है। अब रास्ते में एक बूढ़ा व्यक्ति की बात हो गई। अब रास्ते में चाहे आप इसको पहले लिखो चाहे इसको बाद में लिखो, इससे कोई मतलब नहीं। बहुत बहुत सारे लोग यहाँ पर पहले लिख देंगे, बहुत सारे लोग इसको बाद में लिख देंगे। अब आप इसको कभी भी, जैसे मैं घर में रहता हूँ तो आप अलग बात है, लेकिन मैं घर में मैं रहता था तो इस तरीके से, तो मैं घर में पहले भी लिख सकता था, रहता के बाद में लिख सकता था, मतलब उस तरीके से। अब यहाँ पर रास्ते में मैं पीछे इसके ऐड कर सकता हूँ, मतलब इस तरीके से एक बूढ़ा व्यक्ति मिला रास्ते में, रास्ते में मुझे बूढ़ा व्यक्ति मिला, तो हमें रास्ते को आगे भी लिख सकते हैं, पीछे भी लिख सकते हैं। तो मुझे सबसे पहले देखना है कि रास्ते में, तो रास्ते में आगे है तो आगे ही लिख दीजिए, क्या दिक्कत है। अब रास्ते में मतलब मुझे रास्ता चल रहे हैं तो कहाँ पर, रास्ते पर, रास्ते में थोड़ी होगा। रास्ते में में का मतलब ये हुआ, में से आप क्या समझ रहे हैं, में का मतलब होता है किसी के अंदर होना, ऐसा कुछ फीलिंग हो। में का मतलब होता है किसी के अंदर होना, लेकिन रास्ते में, रास्ते के अंदर आप थोड़ी रहेंगे, रास्ते पर रहेंगे। क्या क्या रहेंगे, रास्ते पर रहेंगे। तो आपको क्या लिखना है, ऑन लिखना है। क्या लिखना है, ऑन लिखना है, ऑन द. अब ऑन द, द किसके लिए लगाए मैंने, क्योंकि यहाँ पर एक हम कोई नाउन एज यूज कर रहे हैं, जैसे रास्ता है तो ऑन द वे माने होता है रास्ता, ऑन द वे. ये तो हो गया आपका रास्ता के लिए, ये तो हो गया रास्ता के लिए। तो on the way, on the way क्या हुआ, मिला, क्या मिला? मैंने बोला कि आप कर्ता के पहले के अगर कर्ता कोई नहीं मिल रहा तो आप आगे शुरू किए हैं तो पीछे से जाइए, शुरू करिए। पीछे है मिलना, मिलना का क्या होगा, मेट। तो ऑन द वे मेट, क्या मेट हुआ, on the way met, met हुआ हमें an old, an old Man, an old man, an old मतलब मिला एक बूढ़ा व्यक्ति। अब आप समझिए कि आखिर यहाँ पर मैं व्यक्ति बूढ़ा एक क्यों नहीं लिखा, क्यों? आप बोलिए, हिंदी में बोलिए, व्यक्ति बूढ़ा एक, ऐसा लग रहा है। व्यक्ति के लिए बोला गया बूढ़ा, बूढ़ा के लिए बोला गया एक। जैसे आप बोलिए, देखिए रहीम तो रहीम लिखेंगे। अगर बोला जाए सुंदर रहीम तो ब्यूटीफुल रहीम, बहुत सुंदर रहीम तो वेरी ब्यूटीफुल रहीम। मतलब जैसे उसका नाम बोल रहे हैं तो नाम के रूप में हम इसको जैसे ही रिलेट आपका वो रिलेशन रख रहा है ना, उसी तरीके से हम इसको हम विशेषण को उसके साथ लेकर के चल रहे हैं ना। तो यहाँ पर हम देखते हैं, अब है यहाँ पर वह धीरे धीरे चल रहा था। अब वह की बात हो रही है, यहाँ पर सीधी सीधी बात हमें दिख रहा है कि वह, वह का मतलब हो गया ही, फुल स्टॉप रख दिए। अब वह की बात हो रही है तो ही, अब ही क्या बोला जा रहा है, ही जो है वो धीरे धीरे चल रहा था, मतलब पहले था, पहले ही जो था, ही तो पहले था, बैक टू बैक आएंगे, मैं बैक टू बैक ऐसे चलाऊंगा। मैंने बोला कि बैक टू बैक आना, इसमें भी मैंने बैक रास्ते में मैंने यहाँ लिखा, फिर यहाँ से चला मिला, फिर यहाँ पर एक बूढ़ा व्यक्ति, बस ऐसे बैक टू बैक सेम ऐसे ही करना है। था का हो गया वॉज, था का हो जाएगा वॉज। उसके बाद चल रहा था, तो चल रहा का मतलब वॉक माने चलना, तो वॉक का हो गया वॉकिंग, क्या हो गया वॉकिंग, ये हो गया वॉकिंग माने चल रहा था। धीरे धीरे बोला जा रहा, कैसे, धीरे धीरे, धीरे धीरे का मतलब हो जाता है स्लो माने धीरे, तो स्लोली माने धीरे धीरे, ठीक है, स्लोली मतलब धीरे, फुल स्टॉप लगा दीजिए। अब उसके बाद बोला जा रहा है उसे देख कर मुझे दया आ गई। अब कभी भी हो सकता है हंस कर, रो कर, देख कर, दौड़ कर, बैठ कर, तो वो आपको एज ए जैसे जीरेंट का काम करता है ना, उसी तरीके से हम इसको समझते हैं, उसमें I N G का यूजेज करते हैं, ठीक है, और उसको हम साथ में लिखते हैं। जैसे बैठ कर, तो सीइंग, सॉरी सिटिंग, रोकर, बीपिंग, मतलब जब हम कर लगा के बोला जा रहा है ना तो उसको हम I N G में कन्वर्ट कर दें। जैसे उसे देख कर, क्या बोला जा रहा है, उसे देख कर, देख कर मतलब वो देखना होता है, सी माने, तो हम इसको लिखेंगे सी। और अब उसके बाद है क्या, देख कर, मतलब देख कर मतलब सी में I N G जोड़ देंगे तो सीइंग हो जाएगा। किसे, उसे, उसे का मतलब हिम, इसे का मतलब हिम, कोई जेंट्स है तो हिम, लेडीज होती तो हर, ये चीज लगाते। मुझे दया आ गई, मुझे दया आ गई, ठीक है, तो मुझे मतलब आई, अब आई मी माने मुझे होता है, लेकिन आई क्योंकि मुझे, मुझे जो मैं कर्ता के रूप में यूज कर रहा हूँ, मुझे को मैं कर्ता के रूप में रहा हूँ, क्योंकि मुझे मैं खुद बोल रहा हूँ, अपने लिए यूज कर रहा हूँ, कर्ता के लिए यूज कर रहा हूँ, ना कि ये समझ लो कि मैं मैं के लिए यूज कर रहा हूँ, इसलिए मैंने आई लिखा मुझे के लिए। तो जो आपका ये सर्व, सर्वनाम होता है उसमें अगर आप देखेंगे तो आई जो होता है वो सब्जेक्टिव केस होता है। सब्जेक्टिव केस में आई के हम लिखेंगे यहाँ पर, मुझे का आई हो गया, दया आ गई, क्या हो गई, दया आ गई, ठीक है, ये तो देखना। तो आई का मतलब मुझे फील हुआ, मतलब अंदर महसूस हुआ, क्या फेल्ट।
फेल्ट हुआ मतलब महसूस हुआ, लगा क्या, पीटी, पीटी माने क्या होता है, द-, दया भाव, तो पीटी हो गया, क्या हो गया, पीटी हो गया। एंड यहाँ पर बोला जा रहा है पीटी एंड, एंड मतलब और, एंड और, मैंने उसकी सहायता की, तो मैंने उसकी सहायता, तो मैंने पहले मैंने को लिखा, फिर की क्या, सहायता किसकी, उसकी, तो ऐसे हमें समझना है, भाषा ऐसे भी समझ सकते हैं। तो ठीक है, तो यहाँ पर एंड, एंड के बाद क्या करना है, आई, एंड के बाद आई, फिर क्या किया था, आई के बाद हेल्प, आई हेल्प, हेल्प माने सहायता की, किसकी, उसकी, उसकी मतलब उस, उनकी, तो ये हो गया हिम, फुल स्टॉप लगा देना। तो बस इतना ही था इसका translation. इसी तरीके से आपको ट्रांसलेट करना है और इजी इजी तरीके से translation आपको करना है। बहुत ही मज़ेदार translation हम यहाँ पर करवाते हैं, बहुत सारे translation करवा चुके हैं। हमारे चैनल पर मिलेगी प्लेलिस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। और अगर आपको English ज़रा से भी पढ़ना नहीं आता है, एकदम basic से आप कमज़ोर हैं, तो हमारी प्लेलिस्ट है ऐसी ऐसी, पहले आप उसको सीखिए। देखिए बहुत बड़े बहुत सारे टीचर्स हैं, बहुत ही हाई लेवल की आपको सिखाते हैं, तो यहाँ पर आपको हाई लेवल की सिखाने की ज़रूरत नहीं है। एकदम basic से सीखिएगा, जोड़ जोड़ करके एक एक शब्दों को कैसे मिला के पढ़ना है, कैसे आपके तैयार करना है, धीरे धीरे करके वो स्टेप हमने बताए हैं, समझाए हैं, और चार चार प्लेलिस्ट बनी है, सभी भी बहुत सारी वीडियोज भी पड़ी हुई है। तो एक बार देख लें डिस्क्रिप्शन में, English for all, spoken English free batch, tenth free batch and grammar, बहुत सारी प्लेलिस्ट है, English basic टू एडवांस, ठीक है। तो आप सीखिए, राइटिंग, रीडिंग, स्किल्स, पांच प्लेलिस्ट है English रिलेटेड, अगर देखेंगे तो आपको इंटरेस्ट जरूर आएगा। तो ये था Class 10th और 12th के लिए translation, जो कि एग्जाम के लिए जरूरी है। इसी तरह का translation मैं हर हफ्ते में एक translation लेकर के आता हूँ, जरूर चैनल से जुड़ जाइए। अब एक अब क्योंकि एग्जाम आ गया है, एग्जाम तक आपका भी मान के चलिए जो भी आपके चालीस पचास दिन बच रहे हैं, उतने दिनों में मैं समझ लीजिए कि हर हफ्ते में अगर एक translation आ रहा है तो सोचिए कि कम से कम एक translation हर हफ्ते में आएगा नहीं, दो तीन दिन बाद पक्का है आ जाएगा। मान चलिए कि मैं एक हफ्ते में तीन translation देता हूँ, तो इसी तरीके से मैं एक हफ्ते में अगर आपका सात सॉरी चार हफ्ता अगर होता है तो चार हफ्ते में अगर तीन और चार तीन बारह translation कम से कम आ जाएगा एक महीने में। तो कुल मिलाकर के बीस translation मैं यहाँ पर आपको लगभग परीक्षा से पहले पहले करवा दूंगा, जो कि एकदम आपको एग्जाम में बीट करेंगे। ओके, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए संतोष कुमार को दीजिए और रहिए हमारे TECHNO plus study channel पर, और जरूर हमारे एक सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक है और टेलीग्राम चैनल पर इसका पीडीएफ में मिल जाएगा, अगर आप चाहते हैं तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। कमेंट कर देना कि सर इसका पीडीएफ दे दीजिए, यानी कि इसका स्क्रीनशॉट दे दीजिए, आप खुद ले लीजिए स्क्रीनशॉट, क्या जरूरत है पीडीएफ की। अदर सब्जेक्ट के लिए पीडीएफ वहाँ पर आप उसको टेलीग्राम चैनल पर भी फॉलो कर दीजिए, और फेसबुक चैनल है आपको master sorry Techno plus channel के नाम से वो मिल जाएगा। ओके।
जो मेरा सेकंड चैनल है उस पर आप ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वहाँ पर एकदम छोटी छोटी चीज़ें बता रहा हूँ, मोबाइल कंप्यूटर टेक्नोलॉजी रिलेटेड और अर्निंग से रिलेटेड चीज़ बता रहा हूँ, एकदम अर्निंग जो basic आपको कुछ न डेली डेली अर्निंग से चीज़ें बताता हूँ। जरूर वहाँ पर जुड़ जाइए ताकि आपको पढ़ने के साथ साथ आप अर्निंग भी करना सीख लें। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।